नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। दोस्तों, एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी बहुत अच्छी हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। हथेली एकदम आयताकार है, इसका दो वर्षों के बाद बहुत अच्छा फायदा, जिसको कहते हैं ना दिन दूनी रात चौगुनी उन्नति वाला फायदा मिलने वाला है आपको ठीक दो वर्षों के बाद। एक तो दार्शनिक किस्म का व्यक्तित्व बना रहेगा, जिज्ञासा प्रवृत्ति वाला व्यक्तित्व आपका बना हुआ है और बना रहेगा। एनालिटिकल किस्म वाला जो पर्सनालिटी है वो डेवलप हो रही है और इसका फायदा होगा आपको। दूसरी बात है, धीरे धीरे जो सकारात्मक सोच है वो निश्चित तौर पे बढ़ने वाली है और इसका बहुत ही अच्छा लाभ आपको जीवन में आगे होने वाला है। दूसरी बात अगर हम देखें, ये आपकी हृदय की लकीर है, ये आपकी मस्तिष्क की लकीर है, ये आपकी जीवन की लकीर है और यहाँ से निकलकर इस प्रकार से जाती हुई ये आपकी करियर और धन की लकीर है। यहाँ पे ये अर्ध विकसित रूप में एक अंग्रेजी का एम का आकार बना रही है, कैपिटल एम। इसका मतलब है कि आपके शरीर के जो पंच तत्व हैं, जिन्हें हम पंचभूत कहते हैं, जिनसे आपका शरीर बना हुआ है, जो आपके शरीर के सातों चक्र हैं, जो आपकी पांच ज्ञान इंद्रियां हैं और पांच कर्म इंद्रियां हैं, उनके अनुसार अगर हम देखें तो आपके जो इष्ट देवता है वो भगवान शिव है। जितनी ज़्यादा शरणागति जाएंगे जीवन में उतनी दिव्यता को और निश्चित रूप से उतनी ही भव्यता को प्राप्त करेंगे। लेकिन ये इसके ऊपर डिपेंड करेगा आपका समर्पण किस प्रकार का यहाँ पे है। तो हथेली बहुत शानदार आपकी है, आगे बहुत अच्छा फल हथेली दे रही है। अब यहाँ पे देखेंगे, वर्तमान समय में एक चीज़ देखिएगा, इस प्रकार की लकीरें आपकी हथेली में दिखाई दे रही है और यहाँ पे हल्का जाल बनना शुरू हो गया है इस क्षेत्र में। ये चीज़ आपको परेशान कर रही है और साथ में जो है अंगूठे का ये आकार, एक एक करके मैं चीज़ों को बता रहा हूँ। ये जो सब रेखाएं हैं एक दूसरे को काट रही हैं और भाग्य स्थान पे भी अगर आप देखेंगे तो इस प्रकार की चीज़ें दिख रही हैं। ये चीज़ें ठीक नहीं हैं। ये चीज़ें सबसे पहला इसका जो प्रभाव पड़ रहा है ये आपके मन पर, आपके मस्तिष्क पे पड़ रहा है और तीव्र पड़ रहा है।
कहीं ना कहीं उलझन बनी हुई है, व्यक्ति दुविधा में है, व्यक्ति कन्फ्यूजन में है, और जो इस समय आपकी निर्णय लेने की ताकत है वो धीरे-धीरे क्षीण हो रही है। दूसरा इसका जो प्रभाव है वो आपकी आर्थिक सेहत पे पड़ रहा है। आर्थिक रूप से आप बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो रहे हैं, बीमारों अवस्था में ये ला रही है, दरिद्र दरिद्रता की तरफ आपको ये धकेल रही है। ये निश्चित तौर पे ये जो लकीरें हैं ये कदम कदम पर मुश्किलों का सामना करवा रही है। पैसे रुपए को लेके, रोटी रोजगार को लेके, आजीविका को लेके हर जगह आपको उतार चढ़ाव झेलने पड़ रहे हैं। पैसे ऐसे फंसे हुए हैं कि ना नुकर तो नहीं हो रहा है, लेकिन आज देंगे कल देंगे, अब ये परेशानी आ गई है, अब वहाँ से पैसा आना है, फिर आपको देना है, ये चीज़ें दिख रही है। पैसा नहीं आ रहा है, आर्थिक रूप से बीमारी बना रही है। तीसरा इसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य पे पड़ रहा है, चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो, इसमें विकार आते हुए दिखाई दे रहे हैं। चौथा इसका प्रभाव आपके रिश्तों पे निश्चित रूप से पड़ रहा है, चाहे वो दाम्पत्य जीवन का रिश्ता हो, चाहे वो परिवार का रिश्ता हो, चाहे वो कुटुंब का रिश्ता हो, चाहे वो प्रोफेशनल रिश्ते हों, उन रिश्तों का जो पूरा सुख मिलना चाहिए उन सुख के आगे परिस्थितियाँ सामने आके खड़ी हो रही हैं। और पांचवा और सबसे बड़ा इसका जो प्रभाव है वो आपकी डेवलपमेंट पे, आपकी प्रोग्रेस पे पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। कहीं ना कहीं आपका जो सफलता का स्तर होना चाहिए था वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा डाउन जाता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इस चीज़ को सबसे पहले हमें अपने जीवन से निकालना है। कैसे निकालेंगे? इसके लिए दो चीज़ें आपको करनी है। एक तो दिव्य योग ध्यान क्रिया में जो दूँगा उसको प्रॉपर तरीके से करना शुरू करें। दूसरा, मैं आपको एक वनस्पति स्नान दे रहा हूँ, उस वनस्पति स्नान को जरूर करें, दिए हुए विधि के अनुसार करें, बहुत अच्छा लाभ आपको प्राप्त होगा। अब यहाँ पे देखिएगा एक चीज़, इस शुक्र की वजह से कहीं ना कहीं आपको जीवन में संघर्ष की स्थिति झेलनी पड़ रही है और धन हानि आपकी जीवन में हो रही है निरंतर। व्यवसाय में बड़ा नुकसान की ओर आप जाते हुए दिख रहे हैं और ख़ासकर जो है धन के मामले में चीज़ें ठीक नहीं हैं।
ये इसलिए हो रहा है, ये संघर्ष इसलिए हो रहा है और अभी दो वर्षों तक ये चलेगा। ठीक दो वर्षों के बाद इसमें पूरी तरह से लगाम लग जाएगी और उसके बाद शानदार समय आपके जीवन में पुनः लौट रहा है, वापस आता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन दो साल का समय बहुत ज़्यादा होता है, सहन करना मुश्किल होता है, व्यक्ति की हिम्मत टूट जाती है कि काश जो है अब कुछ नहीं है। इसके लिए क्या करना है आपने, इसके लिए आपको मैं उपाय विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से दे रहा हूँ, आप करने की कोशिश करें, निश्चित ही बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। आपका अगर मणिबंध देखें तो आपका मणिबंध ये बता रहा है कुछ समय तक कोई ना कोई चिंता बनी रहेगी और जीवन में हल्का संघर्ष भी बना रहेगा। ये उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है मिडिल फिंगर की तरफ, ये बहुत अच्छा है। धार्मिक भावनाएं बहुत अच्छी रहेंगी, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा और अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना रहेगी। मिडिल फिंगर भी पूरी तरह से झुक रखी है रिंग फिंगर की तरफ, ये थोड़ा नेगेटिव है और ये जीवन भर इसका प्रभाव रहता है। बहुत ज़्यादा मेहनत और परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में आपको सफलता मिलती है और अभी भी यही दिख रहा है। कई बार दौड़ा धूपी का काम भी करना पड़ता है, स्पष्ट दिखाई दे रहा है। ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है मिडिल फिंगर की तरफ। आपके अंदर यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है। और यहाँ पे देखेंगे तो ये बृहस्पति की उंगली से बड़ी दिख रही है, मिडिल फिंगर से छोटी दिख रही है। रिस्क लेने की क्षमता आपके अंदर है, चीज़ों में जोखिम उठाने की क्षमता है और उसमें कहीं कोई नुकसान हो भी जाए तो गिरकर उठने की क्षमता भी है। और आप अपने जीवन काल में ठीक दो वर्षों के बाद से बहुत बड़ी सफलता को भी अर्जित करेंगे, ये यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रहा है। जहाँ आपकी धन की स्थिति बेहतरीन होगी, पैसा आपके पास बहुत अच्छा आएगा, वहीं आपके कार्यों को बहुत अच्छा विस्तार मिलने वाला है, फैलाव मिलने वाला है और आपका यश बढ़ने वाला है और सफलतम जीवन आप जीने वाले हैं, ये दिखाई दे रहा है। लेकिन अभी दो वर्षों तक संघर्ष भी है, संभल के चलने का टाइम भी है, बहुत ज़्यादा वाद विवाद में पड़ने का टाइम भी नहीं है। और थोड़ा संघर्ष उतार चढ़ाव पैसे रुपए को लेके रहेगा, आजीविका को लेके रहेगा, रोटी रोजगार को लेके रहेगा।
और थोड़ा सा जो है मानसिक परेशानियाँ परिवार को लेके रहेंगी, रिश्तों को लेके रहेगी, तो इस तरफ थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। उपाय मैं दूंगा, उसको करिएगा तो बहुत ज़्यादा असर जीवन पर नहीं पड़ेगा, ये दिखाई दे रहा है। लेकिन पूरी तरह से ये दो वर्षों के बाद ही बेहतरीन स्थिति में आएगा। जो सच है वो बोलना बहुत ज़रूरी है। कई लोग कहते हैं आप बहुत ज़्यादा नेगेटिव बोलते हैं। मैं नेगेटिव नहीं बोलता हूँ, मैं बोलने की हिम्मत करता हूँ जो हथेली में लिखा रहता है। किसी को खुश करने के लिए मैं वीडियो नहीं बनाता हूँ। मैं निश्चित तौर पे जो कमियाँ होती हैं उनका सटीक उपाय देने की कोशिश करता हूँ और अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट देता हूँ। अगर वो व्यक्ति नहीं कर पाए और उसके जीवन में कोई परिवर्तन ना आए तो वो उसके ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि जो भी उन उपायों को करता है, क्रियाओं को करता है, उसका जो फीडबैक आता है वास्तव में वो एक शानदार स्थिति को बयां करता है। यहाँ पे देखेंगे तो छोटी उंगली पूरी तरह से झुक रखी है इसकी तरफ। धन कमाने की ललक आपके अंदर ज़बरदस्त बनी हुई है और ज़बरदस्त रहेगी। इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुँच पा रही है। थोड़ा सा जो है नाखून ज़रूर बढ़ाएं, यही इसका उपाय है और बहुत अच्छा लाभ भी आपको मिलेगा। इसके बारे में हमने दिखा लिया है। यहाँ पे देखेंगे ये हृदय की रेखा है, देवगुरु बृहस्पति को टच कर रही है, पहुँच नहीं रही है। सुबह उठते ही तीन चीज़ों पर अनायास ध्यान जा रहा है। उठते ही धन के मामले में ध्यान जा रहा है, उठते ही फिजिकल बॉडी की तरफ ध्यान जा रहा है, उठते ही कार्यों के विस्तार की तरफ ध्यान जाता हुआ दिखाई दे रहा है। मस्तिष्क रेखा देखें तो मस्तिष्क रेखा वास्तव में बहुत अच्छी है। निश्चित रूप से जो है एक विवेकवान व्यक्तित्व है, अपने विवेक से हर समय कुछ ना कुछ सकारात्मक सोचते हैं, जीवन काल के लिए योजनाएं बना रहे हैं और दिमाग से काम करने वाले व्यक्ति हैं, इसका लाभ होगा, स्पष्ट दिखाई दे रहा है, कोई कमी नहीं है मस्तिष्क रेखा में। जीवन की रेखा भी धीरे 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 इस तरफ से आती हुई और यहाँ पे मछली का चिन्ह बना रही है, बहुत शानदार। थोड़ा सा मैंने ये देखा है, ऐसे लोगों की जो वास्तविक तरक्की होती है वो जन्म स्थान से बाहर देखी गई है। जन्म स्थान में रहकर ये लोग बहुत बड़ी तरक्की नहीं कर पाते हैं। जीवन में थोड़ा उतार चढ़ाव इनको झेलना पड़ता है, लेकिन श्रेष्ठ सफलता प्राप्त करते हैं। धार्मिक होते हैं, अध्यात्म से जुड़े हुए लोग होते हैं, धर्म और कर्म में विश्वास रखने वाले व्यक्ति होते हैं, वैज्ञानिक तरीके से अपने धर्म को, अपने अध्यात्म को जानने की क्षमता रखते हैं।
और ऐसे कर्म जीवन में करते हैं कि अंत में परिनिर्माण की प्राप्ति होती है, अंत में मोक्ष को ये लोग प्राप्त करते हैं। ये आपकी हथेली की जीवन रेखा बहुत श्रेष्ठ है और मैं कहूँ लाखों हथेलियों में से एक हथेली की जीवन रेखा ऐसी होती है तो कोई अतिशयोक्ति नहीं है। यहाँ पे जहाँ से जीवन और मस्तिष्क रेखा उग रही है वहाँ पे थोड़ा गैप है। स्वतंत्र विचारधारा के व्यक्ति भी हैं आप, थोड़ा सा हल्का जिद्दीपन भी आपके अंदर रहेगा, मन मर्जी के मालिक रहेंगे, किसी के कंट्रोल में, किसी के आधिपत्य में बहुत ज़्यादा काम करने वाले नहीं हैं, स्वयं के निर्णयों पे चलने वाला व्यक्तित्व है। हाँ, मैनेजमेंट की क्षमता बहुत अच्छी है। पुराने ढर्रे पे चलना, घिसी पिटी चीज़ों के साथ आगे बढ़ना, ये आपको अच्छा नहीं लगेगा। नई चीज़ों के साथ आगे बढ़ना, नई सोच के साथ कदम से कदम मिलाना, नई टेक्नोलॉजी के साथ चलना आपको अच्छा लगता है। रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बहुत अच्छी तरह से आप निभा लेते हैं, इसका लाभ भी आपको होगा। लेकिन आपके अंदर थोड़ा सा उतावलापन और ओवर कॉन्फिडेंस ज़्यादा है मंगल के कारण, और जिसके कारण आप अपने जीवन काल में ऐसे निर्णय ले लेते हैं कि कई बार उन निर्णयों के कारण फंस जाते हैं और पछताना पड़ता है। तो मंगल को थोड़ा काबू में रखें और थोड़ा सा जो है सोच समझकर चीज़ों का एनालिसिस करके फिर डिसीजन लें तो बहुत अच्छा है। एक रेखा यहाँ से निकल रही है, ये यात्रा की ओर संकेत दे रही है, भविष्य में यात्रा हो सकती है। करियर और धन की रेखा इस तरह से है, यहाँ पे एकाएक रुक रही है, फिर हल्का जा रही है, फिर इस प्रकार की चीज़ें यहाँ पे बन रही है। तो जो करियर और धन के क्षेत्र में स्टेबिलिटी होनी चाहिए थी उसमें अड़चने आती हुई दिखाई दे रही है। जो आप कह रहे थे ना, काम वहाँ तक पहुँच जाते हैं लेकिन जब होने वाला होता है तब ब्रेक लगता है, तो इसका कारण यही है। एक चीज़ मैं बताऊं आपको, आप बुरा मत मानिएगा, एक शानदार उपाय मैं आपको दे रहा हूं, उसको ज़रूर करिएगा। रात्रि का महालक्ष्मी का उपाय है और इसको जितना ज़्यादा आप अच्छी तरह से करेंगे और साथ-साथ में दिव्य योग ध्यान क्रिया, अगर ये चीज़ आप करते हैं तो निश्चित तौर पे आपको ज़बरदस्त फ़ायदा होगा। लेकिन वो ज़बरदस्त फ़ायदा दो वर्षों के बाद होगा, उससे पहले हल्का असर आपके जीवन पर पड़ेगा, बहुत ज़्यादा परेशानियां नहीं उठानी पड़ेगी, ये चीज़ ज़रूर है। एक रेखा यहाँ से जाती हुई दिख रही है, अभी पूर्णता नहीं आई है, लेकिन है, आयु बहुत अच्छी रहेगी, जीवन में सफलता निश्चित तौर पे मिलेगी। बोलने के ढंग के कारण भी धन कमाएंगे और व्यापार में बहुत बड़ी तरक्की को पाएंगे, ये स्पष्ट दिख रही है। और इस रेखा का प्रभाव जीवन पर पड़ता हुआ भी दिखाई दे रहा है। यहाँ पे अगर हम देखें तो आपका जो शुक्र का पर्वत है, इसको मैंने बता दिया है कि इसमें जाल बना हुआ है, तो वर्तमान समय में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, चिंता भी कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, परिश्रम कर रहे हैं, तो भी थोड़ा अभाव की स्थिति बनी हुई है। निम्न मंगल और उच्च मंगल अगर हम देखते हैं तो पराक्रम बहुत अच्छा है, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा, इसका लाभ होगा। यहाँ पे बृहस्पति के पर्वत को देखें, बहुत अच्छा तो है लेकिन शनि की तरफ झुका हुआ है। परिवार को लेकर थोड़ी सी चिंताएँ रह सकती हैं कुछ समय तक, लेकिन आगे जाके ये अच्छे भाव में आ रहा है। जहाँ सांसारिक सुख मिलेगा वहाँ पारिवारिक सुख भी मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। कभी-कभी बेवजह की चिंताएँ शनि के कारण दिखाई दे रही है या ऐसी वजहें पैदा हो रही है जिससे थोड़ा तनाव की स्थिति बन रही है। रोटी रोजगार का मामला है, आ, करियर का मामला है, इसमें स्टेबिलिटी नहीं आ पा रही है। इसके लिए उपाय जरूर करें। यहाँ पे रेखा बहुत अच्छी है, यश मिलेगा, मान प्रतिष्ठा मिलेगी, सम्मान मिलेगा, लेकिन सूर्य यहाँ पे बहुत ज़्यादा दबा हुआ है। ये स्पष्ट तरीके से बोल रहा है कि आर्थिक स्थिति धीरे-धीरे कमज़ोर हो रही है। आपका जो यश और कीर्ति, मान प्रतिष्ठा समाज में मिलना चाहिए वो थोड़ा धूमिल हो रहा है और जो प्रयास आपके द्वारा किए जा रहे हैं उन प्रयासों में पूरी सफलता नहीं मिल पा रही है। जो मेहनत आप कर रहे हैं, जो परिश्रम आप कर रहे हैं, उसका जो पूरा श्रेय है, उसका जो पूरा क्रेडिट है, वो आपको उस प्रकार से नहीं मिल पा रहा है। जो आपके अंदर योग्यता है, जो आपके अंदर क्वालिटी है, उस तरह से चीज़ें उभर कर नहीं आ पा रही हैं, निखर के नहीं आ पा रही हैं। एक सहजता से, एक सरलता से आपको रास्ता नहीं मिल पा रहा है। और देखिएगा, जब सूर्य इस प्रकार से होता है तो व्यक्ति अगर व्यापार करता है तो व्यापार में न तो वो विस्तार मिलता है, न वो फैलाव मिलता है, न वो नाम होता है उसका, न वो ब्रांड बनकर उभर पाता है जिसके लिए उसने सारा कुछ दांव पे लगा के व्यापार में गया था। ऐसे में अगर आप नौकरी भी कर रहे हो तो नौकरी में वो वास्तविक ग्रोथ नहीं मिल पाती है जिसके लिए आपने अपने आप को खपा लिया हो। उसका कारण है सूर्य का पूरी तरह से ऊर्जा प्रोवाइड न करना। और सूर्य तब ऊर्जा प्रोवाइड नहीं करता है जब धीरे-धीरे लंबे समय से हमारा जो रूटीन है, हमारी जो दिनचर्या हो, अनबैलेंस रहती है। इसको बैलेंस अवस्था में लाना बहुत ज़रूरी होता है। ये बैलेंस नहीं रहता है तो हमारे जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में नहीं होते हैं और उसका प्रभाव जीवन के तमाम आयामों पे पड़ता है।
और जिसके कारण आपकी जो शारीरिक स्वास्थ्य है, आपकी जीवन की जो खुशहाली होनी चाहिए, जो उत्साह होना चाहिए, जो ऊर्जा होना चाहिए, इन चीज़ों की चिंता करनी पड़ती है धीरे धीरे। ये चीज़ें हर समय साथ नहीं होती हैं। इसके लिए आपको एक दिव्य सूर्य क्रिया दी जा रही है, सूर्य उपासना दी जा रही है, उसको ज़रूर करिएगा। अगर आप विधिवत तरीके से सूर्य क्रिया करते हैं तो धीरे धीरे आप देखेंगे छः से आठ महीने के बाद से अगर प्रॉपर तरीके से करते हैं तो आपके जो शारीरिक चक्कर हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ तालमेल में आने बैठ जाएंगे और उसका असर आपके जीवन के तमाम आयामों पे निश्चित पड़ेगा। जहां आपकी शारीरिक सेहत बेहद अच्छी होगी, वहीं आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और आपका जीवन निश्चित ही सहजता से चलने बैठ जाएगा। फिर चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, जीवन की खुशहाली हो, जीवन का उत्साह हो, जीवन की ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। ये चीज़ें हमेशा आपके साथ रहेंगी, तो ज़रूर करिएगा। छोटा काम भी करेंगे तो नेम फेम पाने की इच्छा बहुत ज़्यादा रहेगी। इसका लाभ आने वाले समय में बहुत अच्छा हो रहा है। यहाँ पे अगर देखें तो वर्टिकल लाइनें बहुत अच्छी है, व्यापारिक बुद्धि बहुत शानदार है, सेल्स और मार्केटिंग के गुण हैं आपके अंदर, सेवा भाव है। जीवन के बुढ़ापे काल में अपने हाथ का पैसा अपने पास रहेगा, ये बहुत अच्छी यहाँ पे चीज़ दिखाई दे रही है। इसका लाभ भी होता हुआ दिख रहा है। चंद्रमा की स्थिति अगर देखें, चंद्रमा धीरे धीरे इस स्थान पे फूल रहा है, जो कहीं ना कहीं आपके मन पर प्रभाव डाल रहा है, मानसिक रूप से थोड़ा सा परेशान कर रहा है। कई बार भावुकता दे देता है, कई बार इमोशनली परेशान कर लेता है और कभी कभी मन को भटकाता है, व्याकुल कर लेता है, मन भटकाव की स्थिति में आ जाता है और नींद आने में भी दिक्कतें आ सकती हैं, इस और संकेत करता है। लेकिन इसका उपाय मैं दे रहा हूं आपको। अब देखिएगा, मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय मैं विधिवत तरीके से लिख करके ऑडियो के माध्यम से आपको भेज रहा हूं, करने की कोशिश करें, निश्चित रूप से आपको अच्छा लाभ मिलेगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।